आपको यह जानकर बहुत दिलचस्प लगेगा कि पारंपरिक चिकित्सा में धातुओं का उपयोग विभिन्न स्वास्थ्य समस्याओं के इलाज के लिए किया जाता था। प्राचीन भारतीय तांबे के सिक्के नदियों, झीलों, तालाबों में फेंकते थे और अच्छी तरह से वे तांबे के साथ पानी में बैक्टीरिया को मारने के लिए ऐसा शुद्ध पानी करते थे। फिर आयुर्वेद तांबे के बर्तन में रखे पानी को पीने की सलाह देता है। आपने हमारे प्राचीन लोगों को तांबे के बर्तन से पानी पीते देखा होगा और उन बर्तनों को कमंडल कहा जाता था। इस उपचार के पानी को तब्रजल या ताम्रीकृत पानी भी कहा जाता है। क्या और कप के साथ तीनों दोषों को संतुलित करने के लिए जाना जाता है। तो इस पानी को पीने से आपको कैसे मदद मिलेगी? तांबे के बर्तन की विद्युत चुंबकीय ऊर्जा पानी को आयनिक बनाती है। यह पानी शरीर के पीएच या एसिड क्षारीय संतुलन को बनाए रखने में मदद करता है। केवल बहुत कम तांबा घुलता है पानी में। जब इसे तांबे के बर्तन में आठ घंटे तक रखा जाता है तो यह ओलिगोडायनामी के कारण होता है। सी प्रभाव जो कि धातु का स्टरलाइजिंग प्रभाव है। ऐसा पानी हानिकारक रोगाणुओं, फफूंदी और अन्य सूक्ष्मजीवों को नष्ट कर सकता है। जब वायरस और बैक्टीरिया तांबे के संपर्क में आते हैं, यह उनकी कोशिका झिल्ली को बाधित करके और उनके डीएनए और आरएनए को नष्ट करके उन्हें मार सकता है। आइए कुछ और स्वास्थ्य देखें। कॉपरयुक्त पानी पीने के फायदे। कॉपर एक महत्वपूर्ण ट्रेस मिनरल है जो आपके स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है। यह ई कोलाई और एस से लड़ने के लिए विशेष रूप से प्रभावी है। ये दो बैक्टीरिया आमतौर पर हमारे वातावरण में पाए जाते हैं और वे हमारे मानव शरीर में गंभीर बीमारियों का कारण बनते हैं। कॉपर आपके शरीर में वसा कोशिकाओं के टूटने और उन्मूलन में सुधार करता है। यह रक्तचाप और हृदय गति को नियंत्रित करने में मदद करता है। ऐसा पानी पीना उन लोगों के लिए अच्छा है जो अनीमिया से पीड़ित हैं। फिर से तांबे को मस्तिष्क उत्तेजना के रूप में जाना जाता है और यह नई और स्वस्थ त्वचा कोशिकाओं का उत्पादन करने में मदद करता है। यह आपके थायराइड ग्रंथि के कामकाज को भी नियंत्रित करता है। तांबे में एंटीऑक्सीडेंट, एंटीमाइक्रोबियल, एंटी कार्सिनोजेनिक होता है और विरोधी भड़काऊ गुण यह विषाक्त पदार्थों को बेअसर करने में भी मदद करता है। यदि आप इस तरह के तांबे के पानी को पीने के लिए स्विच करना चाहते हैं तो अपने पीने के पानी को एक साफ तांबे के बर्तन में स्टोर करें। इसे तीन से आठ घंटे तक रहने दें। आप इसे तांबे की बोतल से पानी पीने के लिए रात भर छोड़ सकते हैं, जिसे आप हर नुकसान को फिर से भरते हैं। फिर तांबे को पानी में घुलने नहीं देंगे। तांबे के बर्तन में पानी जमा करना बेहतर है। अगर आप अपने पीने के पानी में नींबू का रस डालना चाहते हैं तो इस तांबे के पानी को गिलास में डालें और फिर रस डालें। यहाँ सावधानी का एक शब्द यह है कि बहुत अधिक कॉपरयुक्त पानी आपके शरीर में विषाक्तता ला सकता है, इसलिए इस पानी को पूरे दिन न पिए। केवल आधा लीटर या एक लीटर कॉपरयुक्त पानी एक दिन में आपको इसके सभी लाभ देने के लिए पर्याप्त है। सप्ताह में दो बार पानी को साफ करें। नमक और सिरका या नमक और नींबू के साथ तांबे का बर्तन यह किसी भी ऑक्सीकरण के निशान को भी हटा देगा। यदि आप समझदार जीवन शैली विकल्प बनाने में रुचि रखते हैं तो पीने के पानी की इस प्राचीन विधि को आजमाएं।
एक तांबे का पात्र आपके संक्रमण को रोकता है, स्वाभाविक रूप से दोषों को संतुलित करता है और आपके कल्याण नमस्कार को बढ़ावा देता है।